कि हम लोगों ने जो गाओं देहात बचावा अंदल चला हुआ है उसी के विश्चे में हमारी तीन दिन पहले एक मीटिंग हुई थी चार दिन पहले सोरी पाणीपत के इस राणा में तो वह एक फैसला लिया गया था कि जब तक पंचाइती राज एक पुन उपसे लागू न मुख्या मंत्री के प्रोग्राम काम लोगों ने विरोध के वहां पर दर्शन किया उनके खिलाब और जब तक हर गाओं के बाहर हमें एक बोड लगाएंगे अब जैसे किसान अंदल में लगाए गे थे जब तक पंचाइती राजक पुन उपसे लागूनी होता और राइट हम लोग जब तक पंचाइती राजक पूल रूपसे लागून नहीं करती सरकार तब तक हमारा संगर जारी रहेगा और हम अपनी लड़ाई ऐसे ही लड़ते रहेंगे और तीन अपने लगों इसी के विश्य में हम लोगों ने जंतर मंतर पर दर्शन रखा है ताकि हम सेंट तो खुलों भी आंचलाएंगे जिलेवाई बताएंगे सरकार के ऐसे सी गईती नितिया जिन से आग्या आने वाले टाम में हमारे समाज का बहुत नुक्षान होने वाड़ा यह लोग ग्रामन क्षेट्र को बिल्कुल खतम करने भी तुले हुए हैं तान्या शाही लाना चा इसकानी जो सविधान के अंदर दिया गया पंचैति राजत पूल रूप से वो क्यों निलागू करते यह तो सविधान जट चरे से तो प्रकूशन ने हना से लिए देल अहले हैं असली बारत गाव में बसता है सहरा आए सबकर शुम्त होगा तब ही देश का में कास हुए अ पंचाहिती राजक पून रूप से लागू करें, जो सविधान के अंदर है, राइटूरी कोल, लोकसभा और विधान सभा में लागू करें, उसके बाद गराम पंचाहितों पे लागू करें, वो भी लेक्टिट बोड़ी है, वरना इसको समाप्त करें, इससे गाउं का भाहि कोई मतलब नहीं है, लेकिन इस टाइम जो लोग सक्ता में है, जो अधिकार हों करने लगरें, गराम पंचेतों, यह उनके खिलाप लड़ाई है.